गुड इवनिंग फ्रेंड, स्वागत है आपका tricky Himachal YouTube channel पे। आज हमारी डेली जीके की सेवन्थ क्लास है। इस वीडियो में आपको Himachal Pradesh India static GK के more than ten most important question करवाए जाएंगे। सारे के सारे क्वेश्चन आपके exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। आज की इस वीडियो का जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिमाचल का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा बना है, जो कि करंट का क्वेश्चन है। करंट अफेयर में क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंस है ये। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है, पहाड़ी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो पहाड़ी भाषा जो है वो लिखी जाती है देवनागरी लिपि में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि मुख्यतः हिमाचल प्रदेश में 95% जो है वो पहाड़ी भाषा ही बोली जाती है, जिसकी जिसकी कि टोटल मोस्टली 36 के आसपास जो हैं वो उपबोलियाँ हैं, जैसे कि कांगड़ी भाषा है, धारटी भाषा है, सिरमौरी है, मंडियाली है। तो ये सारी की सारी पहाड़ी भाषा में ही इंक्लूड होती हैं। तो और हिंदी भाषा की लिपि भी हमारी देवनागरी ही है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धरती है बलिदान पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो धरती है बलिदान पुस्तक के लेखक हैं शांता कुमार जी, जो कि पूर्व में हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और कांगड़ा चंबा के सांसद भी। बात करते हैं इनसे रिलेटेड इम्पोर्टेंट फैक्ट की, तो शांता कुमार जी को जो है वो पानी वाले मुख्यमंत्री के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इन्होंने 1991 और 92 के आसपास जो है वो हेडपम्प लगाना स्टार्ट किए थे। पूरे राज्य में इन्होंने हेडपम्प लगाने का काम शुरू किया था। तो इसी उपाधि से जो है वो इनको पानी वाले मुख्यमंत्री के नाम से जाना जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इन्होंने काफ़ी सारी पुस्तकें लिखी हैं। राजनीति से एक काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है इनकी और उसका नाम है राजनीति एक शतरंज। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हिमाचल का सबसे स्वच्छ हवा वाला शहर कौन सा है? तो अभी 6 मई को जो है वो हिमाचल प्रदेश राज्य प्रदूषण बोर्ड ने एक रिपोर्ट जारी की थी, तो उसमें जो है वो सबसे स्वच्छ हवा वाला शहर जो है वो हमारा मनाली घोषित हुआ है, जो कि कुल्लू में है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको ये क्वेश्चन किसी ना किसी एग्ज़ाम में देखने को हंड्रेड परसेंट मिल ही जाएगा। तो बात करते हैं कि इसकी जो घोषणा की है ये की है राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। तो ये क्या है? तो इसकी स्थापना हुई थी 1974 में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हमें बताता है कि कौन से शहर की हवा किस क्वालिटी की है, अच्छी है या ख़राब है या फिर प्रदूषित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल में स्थित जनजाति संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो हिमाचल में जो जनजाति संग्रहालय है यानी कि जातियों से संबंधित, तो वो स्थित है केलांग में और इसकी स्थापना हुई थी 2006 में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि लेटेस्ट ही इसकी स्थापना हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गद्दी जनजाति के लोग किस नदी की पूजा करते हैं? तो गद्दी जनजाति के लोग जो हैं वो रावी नदी की पूजा करते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि ये रावी नदी की ही पूजा क्यों करते हैं? क्योंकि जो गद्दी समुदाय के लोग हैं वो मोस्टली कहाँ पे हैं? सबसे ज़्यादा हैं चंबा में, और चंबा में हमारी मुख्यतः रावी नदी जो है वो बहती है, इसीलिए इसी की पूजा जो है वो गद्दी समुदाय द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंडीगढ़ में हिमाचल प्रदेश का कितना प्रतिशत हिस्सा है? तो चंडीगढ़ में जो है वो हिमाचल का 7.19 परसेंट जो है वो चंडीगढ़ में HP का हिस्सा है। काफ़ी important question है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राजगढ़ तहसील हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? तो राजगढ़ तहसील जो है वो हिमाचल के डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में स्थित है। काफ़ी important question है राजगढ़ तहसील से भी और राजगढ़ जो हमारा स्थान है। इससे सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट ये है कि राजगढ़ में जो है यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की सबसे पहली सीमेंट फैक्ट्री बनाई गई थी। 1980 में जो है वो सीसीसीआई जो सीमेंट फैक्ट्री है वो राजगढ़ में बनाई गई थी 1980 में। तो हिमाचल की सबसे पुरानी सीमेंट फैक्ट्री हमारी राजगढ़ में है, जो कि हमारा पड़ता है सिरमौर में। सिरमौर से एक तहसील काफ़ी और इम्पोर्टेंट है, उसका नाम है शिलाई। तो शिलाई तहसील जो है वो भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये इसलिए है क्योंकि यहाँ से जो है वो ग्रेट खली संबंध रखते हैं, और आपको पता ही है ग्रेट खली जो एकमात्र ऐसे हिमाचली हैं जिन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई में हिस्सा लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल एस चक्रवर्ती किस वर्ष राज्यपाल बने थे? तो दो क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि हिमाचल के पहले राज्यपाल कौन थे? तो वो थे एस चक्रवर्ती। और किस वर्ष बने थे? तो ये बने थे 1971 में। आपको डेट याद रखनी है क्योंकि 25 जनवरी 1971 को ही जो है हमारा हिमाचल पूर्ण रूप से गठित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंडी जिला में पाई जाने वाली मैरीकोजा किस फसल से संबंधित है? तो मैरीकोजा जो है एक फल की प्रजाति है। जैसे कुफरी जीवन कुफरी ज्योति जो है वो आलू की प्रजाति हैं, वैसे ही मैरीकोजा जो है ये आलू बुखारा की प्रजाति है, जिसको हम मोस्टली जो है वो पल्लम के नाम से भी जानते हैं। तो पल्लम जो है उसी को हम आलू बुखारा बोलते हैं और मुख्यतः ये सबसे ज़्यादा पाई जाती है मंडी जिला में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ब्यास गुफा किस ज़िले में स्थित है? तो ब्यास गुफा जो है वो स्थित है बिलासपुर में। ब से ब्यास गुफा और ब से ही बिलासपुर। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत रत्न की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत रत्न देना स्टार्ट हुआ था 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को। तो 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को जो है वो भारत रत्न की शुरुआत की गई थी। भारत रत्न भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार है। इससे रिलेटेड एक इम्पोर्टेंट फैक्ट और है कि जो इसकी चिन्ह है, इसका जो लोगो है वो एक प्रकार का पीपल का पत्ता है। तो पीपल के पत्ते में जो है वो सूर्य का चिन्ह अंकित किया जाता है। और भारत रत्न से सबसे इम्पोर्टेंट फैक्ट ये है कि 2020 में जो है वो किसी को भी भारत रत्न नहीं मिला है। 2020 में जो है वो किसी को भी भारत रत्न नहीं दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस जो है वो हर साल 22 अप्रैल को मनाया जाता है और इस साल जो है इसके 50 वर्ष पूरे हुए हैं। 1970 से जो है इसको मनाना स्टार्ट किया गया था 1970 से, और 2020 में जो है वो पृथ्वी दिवस मनाते मनाते 50 साल पूरे हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद में धन विधेयक किसकी अनुमति से पेश किया जाता है? तो जो धन विधेयक है हमारा वो राष्ट्रपति की अनुमति से ही पेश किया जाता है और वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद। नेक्स्ट क्वेश्चन कर की बात करते हैं, राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो सबसे important question है और काफ़ी कंफ्यूजिंग ऑप्शन के साथ इसको बना दिया जाता है। तो राष्ट्रपति जो है वो अपना त्याग पत्र देता है उप राष्ट्रपति को। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन से हैं और कौन से नंबर के हैं। मोस्टली सभी को ये पता है कि भारत के उपराष्ट्रपति कौन हैं, लेकिन उनकी नंबरिंग नहीं पता है कि कौन से वो नंबर के हैं, इलेवेंथ नंबर के हैं, फिफ्टीन के हैं या फिर ट्वेंटी के हैं। तो आपको ये कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे छोटे कार्यकाल के प्रधानमंत्री कौन रहे हैं? तो काफ़ी important question है। शॉर्ट टेन्योर के प्राइम मिनिस्टर कौन रहे हैं? तो वो हैं अटल बिहारी वाजपेयी। इनसे काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं क्योंकि मोदी सरकार ने कई ऐसे संस्थानों के नाम जो हैं वो पूर्व प्रधानमंत्री के नाम पे रखे हैं, काफ़ी प्रधानमंत्री के नाम पे रखे हैं, जिसमें से अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे काफ़ी कुछ नाम रखे गए हैं। तो सबसे छोटे कार्यकाल के प्रधानमंत्री हैं अटल बिहारी वाजपेयी और ये रहे थे तेरह दिन के लिए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और डेली शाम छः बजे Himachal India static GK के लिए आप बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।